Hello everyone, this is Sunil Jangra, your physics educator. Welcome to the channel. तो कैसे आप सब, I hope सभी अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं यार किस तरीके से हमें रिवाइज़ करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के मैसेज और कमेंट आए हैं कि सर हम रिवाइज़ जब करने बैठते हैं तो उतना ही टाइम लग रहा है जितना हमें पहले चैप्टर पढ़ने में लगा है। तो आज एक तरीका हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से आप लोगों को रिवाइज़ करना चाहिए। और मैं एक बात बोलूँगा यार, जो भी बच्चा अगर शुरू से पढ़ रहा है और वो अगर लास्ट के दिनों में आके अगर रिवीजन सही से नहीं कर पाया तो कहीं ना कहीं उसके अच्छे मार्क्स आने में दिक्कत होगी, ठीक है। तो इसलिए इस लास्ट के दिनों में आप लोगों को सेल्फ स्टडी एंड रिवीजन पे सबसे ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। और मेरा एक फ़र्ज़ है यार तुम्हारे प्रति कि हाँ मतलब यार कि तुम्हारे सत्तर में से सत्तर लाने फिजिक्स के अंदर, तो हर एक चीज़ तुम्हारे लिए लेके आनी है इस चैनल पे, चाहे वो पढ़ाई का कंटेंट हो, चाहे वो नोट्स हो, चाहे वो स्ट्रेटजी हो, चाहे वो मोटिवेशनल वीडियो, सभी आप लोगों को इस चैनल पे मिलने वाला है, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे कि कैसे आप लोगों को रिवीजन करनी चाहिए अगर आप लोगों को अपना स्कोर जो है वो इंक्रीज़ करना है, ठीक है। और एक बेस्ट मेथड और मतलब प्रैक्टिकल चीज़ हम डिस्कस करने वाले हैं। और एक चीज़ मैं बोलूँगा कि भाई अगर आप लोगों को लगता है कि हाँ सुनील सर हमारी हेल्प कर रहे हैं, इस चैनल से आप लोगों की हेल्प हुई है, नोट्स से आप लोगों की हेल्प हुई है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं, तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स तक शेयर कर देना। हाँ, आप लोगों को कोई भी कंटेंट चाहिए पूरे यूट्यूब पे, अगर फिजिक्स के रिगार्डिंग आप लोगों को कोई भी कंटेंट चाहिए तो आप लोगों को सिंपली जो भी कंटेंट चाहिए पीछे सिर्फ मेरा नाम लिख दीजिए sunil jangra, आप लोगों को वो कंटेंट मिल जाएगा। किसी को भी, जैसे कई बच्चे बोलते हैं कि इस चैप्टर के नोट्स हमें जो है वो नहीं मिल रहे हैं, तो वो आप सिर्फ चैप्टर का नाम और पीछे मेरा नाम लिखिए, आपको नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं बोलूँगा यार टेलीग्राम चैनल जो है sunil jangra sir के नाम से, इसको ज्वाइन कर लो। अगर आप लोगों को एक बेस्ट वे में प्रिपरेशन करनी है मेरे साथ और लगता है कि हाँ सर के साथ हमें पर्सनली अटैच होना है पढ़ाई के थ्रू, ठीक है, तो भाई साहब आप टेलीग्राम चैनल sunil jangra sir के नाम से जो है इसको ज्वाइन कर लो, क्योंकि इसमें मैं जितनी भी फ्री लाइव क्लास लेता हूँ बेटा, फ्री लाइव क्लास लेता हूँ, उन सबका लिंक आप लोगों को मिलता है, ठीक है। मेरे सारे नोट्स यहाँ पे हैं, ठीक है, जितने मैंने प्रीवियस ईयर करवाए हैं उनकी सबकी पीडीएफ यहाँ पे मिल रही है। जितने भी मैंने वन शॉट कराए हैं बेटा, जितने भी एटी ट्वेंटी रूल के अकॉर्डिंग मैंने पीडीएफ दिए हैं आप लोगों को, न्यूमेरिकल के दिए हुए हैं, डेरिवेशन के दिए हुए हैं, सभी आप लोगों को इस टेलीग्राम चैनल पे मिलते हैं। बहुत सारे बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं, पचास हज़ार से ज़्यादा बच्चे हम इसमें हैं, मतलब हम नहीं, मतलब तुम लोग हो, मैं भी हूँ वैसे तो इसके अंदर, ठीक है। तो लगभग लगभग तिरपन हज़ार से ज़्यादा जो हैं बच्चे इसके अंदर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो मैं यही बोलूँगा यार ये बहुत ज़्यादा आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा अगर आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो फिर रिवीजन कैसे करें? रिवीजन की दो टेक्निक, मतलब दो बच्चों के लिए हम डिस्कस करने वाले हैं।
कुछ पता लगा भाई? जिनके प्री बोर्ड अच्छे गए हैं, मतलब उनके चेहरे पे तो अभी स्माइल होगी और वो बड़े अच्छे ढंग से ऐसे होंगे कि हाँ यार हमें तो सब कुछ आता है, फिजिक्स के अंदर हम सब फोड़ देंगे। या किसी भी सब्जेक्ट के अंदर अगर उन्हें लग रहा है अच्छे मार्क्स आ गए हैं प्री बोर्ड के अंदर, तो लगेगा हाँ यार मुझे ये सब्जेक्ट आता है। मीन्स जिनका प्री बोर्ड अच्छा हुआ है और जिनका प्री बोर्ड यार उतना अच्छा नहीं गया जितना वो चाहते थे, तो उन दोनों के लिए रिवीजन टेक्निक की हम बात करने वाले हैं। हाँ, मैं एक बात ज़रूर बोलूँगा कि जिन बच्चों का प्री बोर्ड ख़राब गया है उसका मतलब ये नहीं है कि भाई आप लोगों का जो फाइनल बोर्ड एग्ज़ाम है वो भी ख़राब जाएगा, उसका मतलब ये नहीं है, ठीक है। कहीं ना कहीं थोड़ी सी तुम्हारी जो है कमी रही होगी, तो उस कमी को तुम अपनी जो वीकनेस है उनको देखो कि भाई किस तरीके से मतलब चीज़ें तुम्हें आ, जो तुमने गलती करी है पेपर में वो कैसे हुई है, क्यों हुई है, क्या तुमने पूरा सिलेबस नहीं करा था, क्या तुमने न्यूमेरिकल नहीं करे थे, क्या तुम्हें डेरिवेशन की प्रैक्टिस नहीं थी, तो वो चीज़ों को ढूंढा करो। जब भी मैं कोई चीज़ करता हूँ और मुझे लगता है यार ये चीज़ अच्छे ढंग से नहीं हुई, तो मैं ये सोचता हूँ कि यार वो चीज़ अच्छे ढंग से क्यों नहीं हुई, कहीं ना कहीं जो मेरे एफर्ट्स हैं उनमें कमी हो सकती है, तो मैं उनको देखता हूँ कि भाई हाँ ये कमी हो सकती है। तो जिनका भी प्री बोर्ड अच्छा नहीं गया वो अपने आप को पहले तो भाई इवेल्युएट करो, मतलब अपनी कमियों को देखो कि भाई हाँ ये कमी रही है, मैंने सिलेबस पूरा नहीं किया, या मेरी प्रैक्टिस उतनी अच्छी नहीं है, या मेरी रिवीजन का टाइम जो है वो उतना अच्छा नहीं है, ठीक है। और जो प्री बोर्ड जिनके अच्छे गए हैं उन्हें मैं एक बात बोलूँगा कि भाई तुम हवा में मत उड़ना, क्योंकि हवा में अगर उड़ गए अभी पे और तुम सोचोगे कि हमारे तो बहुत अच्छे मार्क्स आने वाले हैं और तुम अपने जो फाइनल बोर्ड एग्जाम है उसकी प्रिपरेशन को ढीला कर दोगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। हाँ अच्छे मार्क्स आ गए हैं, अच्छी बात है, मन के अंदर अपने दिमाग के अंदर एक कॉन्फिडेंस बन जाता है बच्चे के, और वो रखो कि हाँ यार मैं अच्छा स्कोर कर लूँगा क्योंकि मेरे प्री बोर्ड में अच्छा है तो मैं अच्छा स्कोर करूँगा, बट उसके लिए पढ़ते रहना, ठीक है। चलो अब जो टेक्निक है दोनों के लिए बात कर लेते हैं। प्री बोर्ड अगर अच्छा गया है या बुरा गया, दोनों की बात करते हैं। देखो यार जिनका प्री बोर्ड अच्छा गया मैं उन्हें एक ही बात बोलूँगा कि भाई साहब या तो तुमने नोट्स बना रखे होंगे अपने किसी भी सब्जेक्ट के, ठीक है, जैसे कि मान लो अगर केमिस्ट्री है, ठीक है, या फिर फिजिक्स है, या बायो है, ठीक है, या इंग्लिश है, कुछ भी जो भी आप लोगों का प्री बोर्ड जिस भी सब्जेक्ट का अच्छा गया है, आप उसकी जब रिवीजन अब करोगे, आप पढ़ो यार नोट्स से, अपने नोट्स से पढ़ो। और मैं आप लोगों की एक चीज़ बोलूँगा, जब आप नोट्स से पढ़ रहे होंगे ना, नोट्स से पढ़ रहे होंगे तो उसका मतलब ये नहीं है कि भाई हर एक चीज़ करते चलो, तुम्हें चीज़ें तो पहले से आ रही होती हैं, तो तुम्हें उनका सिर्फ एक आइडिया लेना है, उनका सिर्फ क्या लेना भाई साहब, एक आइडिया लेना, उनको पढ़ना है। और मैं एक बात बोलूँगा कि भाई जब नोट्स पढ़ रहे हो तो शॉर्ट नोट्स आप लोगों के पास होने चाहिए। बहुत सारे बच्चे मेरे से डिमांड करते हैं, मैं दे दूंगा यार बहुत जल्दी, क्या पता कल से देने स्टार्ट कर दूं मैं, चैप्टर वाइज, एक एक चैप्टर के या दो दो चैप्टर के जो भी है, यूनिट वाइज जो भी है भाई, मैं, मतलब मैं तो प्रोवाइड कर दूंगा, लेकिन वो शॉर्ट नोट्स यार मैं अपने अकॉर्डिंग बना रहा हूँ कि भाई हाँ ये चीज़ ऐसे लिखनी है, ये ऐसे लिखनी है। शॉर्ट नोट्स का यार मतलब ही क्या होता है, जस्ट फॉर्मूले, जस्ट कुछ पॉइंट्स और जस्ट कुछ डायग्राम्स होते हैं, वो लिखने हैं। तो भाई जब भी नोट्स से पढ़ रहे हो या किसी भी बुक से पढ़ रहे हो, मीन्स एनसीईआरटी बुक से पढ़ रहे हो, तो अपने खुद के रफली नोट्स बना लो।
कि हाँ भाई इस चैप्टर में, मतलब उसका निचोड़ बना लो कि भाई हाँ इस चैप्टर में ये ये कॉन्सेप्ट है, ये ये फॉर्मूले है, ये इसका डायग्राम है, ये इस तरीके से, ठीक है, ये चलेगा आप लोगों के पास, ठीक है। जिनके प्री बोर्ड अच्छे गए हैं उन्हें सीधा वीडियो से नहीं पढ़ना, कुछ नहीं पढ़ना, किसी टीचर से नहीं पढ़ना, भाई अपना पढ़े रहो। क्योंकि मैंने बोला है कि ये लास्ट टाइम और लास्ट टाइम पे आप सेल्फ स्टडी जितनी ज़्यादा करोगे, ठीक है, जितनी सेल्फ स्टडी करोगे भाई उतना ज़्यादा तुम्हारे लिए अच्छा रहेगा। अगर मैं बात करूं जिनके प्री बोर्ड अच्छे नहीं गए, बैठ गए हैं, तो कहीं ना कहीं मैंने बोला भाई तुम्हारी कुछ ना कुछ कमी रही होगी, तुमने अगर सिलेबस नहीं किया वो होगा, या तुमने जो कॉन्सेप्ट है वो कुछ मिसमैच किए होंगे, मतलब उतने अच्छे ढंग से नहीं पढ़े होंगे। तो मैं तुम्हें एक ही बात बोलूँगा भाई, किसी भी सब्जेक्ट की बात हो, आप अपने पूरे सिलेबस की, मान लो तुम्हें लगता है कि यार मान लो फिजिक्स में अगर फोर्टीन चैप्टर है, तुम्हें लगता है कि यार चार चैप्टर मुझे अच्छे ढंग से नहीं आते, तो उन चार चैप्टर के दोबारा से तुम लोग क्या देखो यार, वन शॉट देखो। तुमने टीचर से पढ़ लिए, नोट से पढ़ लिए, लेकिन उत, उतना अच्छा तुम स्कोर नहीं कर पाए हो, तो अभी भी तुम क्या करो, वन शॉट वीडियोस देखो उन चैप्टर की। जब उन चैप्टर की वन शॉट वीडियोस देखोगे तो तुम भी अपने शॉर्ट नोट्स बनाओ, ठीक है, तुम भी अपने शॉर्ट नोट्स बनाओ, क्योंकि यार शॉर्ट नोट्स दोनों बच्चों को, मतलब जिनका प्री बोर्ड अच्छा गया जिनका खराब गया, दोनों को काम आने वाले हैं। बिल्कुल लास्ट में जब हमारा एग्जाम होता है ना भाई साहब, और जब एक एक दिन में पूरा सिलेबस या दो दो दिन में हमें पूरा सिलेबस करना होता है, तो हम शॉर्ट नोट्स से ही पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया यार उनके लिए जिनको प्री बोर्ड अच्छा नहीं गया, उनको वीडियो से पढ़ना, वन शॉट वीडियो से पढ़ना। हाँ, अगर फिजिक्स पढ़ना चाहते हो तो मैं फिजिक्स के लिए तो मैं बोलूँगा यार कि भाई साहब फिजिक्स के लिए मैंने इस चैनल पे ट्वेंटी फोर आवर्स का एक वीडियो डाला हुआ है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं वो लिंक डाल दूंगा, तो उसको जरूर देख लेना। उसमें क्या है कि ट्वेंटी फोर आवर में आप लोगों के सारे के सारे चैप्टर हो रहे हैं, सारे के सारे चैप्टर वन टू फोर्टीन चैप्टर हो रहे हैं। आपको जो चैप्टर नहीं आता आप उसका वन शॉट देख सकते हो। और जैसे कि मैंने बोला है कि कोई भी अगर वन शॉट चाहिए आप सिंपली, या नोट्स चाहिए आप सिंपली उस चैप्टर का नाम लिखिए, पीछे मेरा नाम लिख दो, तुम्हें वो चीज़ मिल जाएगी। साथ में मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवाए हैं भाई साहब, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन चालीस से पैंतालीस मिनट के अंदर हर एक चैप्टर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराए हैं, तो उन वीडियोस को देख के अगर तुम्हें लग रहा है कि भाई हमारे कॉन्सेप्ट अगर ढीले थे और कॉन्सेप्ट तुम इससे पूरे कर लो, और उसके बाद आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की भी प्रैक्टिस खुद से कर सकते हो। लेकिन अगर तुम्हें लग रहा है नहीं मेरे पास टाइम थोड़ा सा कम है, मैं थोड़ा आइडिया ले ले लेना चाहता हूँ पहले, मतलब पीवाईक्यू करने से पहले एक आइडिया लेना चाहता हूँ, तो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के जो वीडियोस हैं उनको देख सकते हो, थोड़ी सी हाई स्पीड बढ़ा के देख लेना, वैसे भी मैं स्लो पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो ये एक तरीका हुआ। चलो यार, अब बात हुई कि जब आप नोट्स से वीडियो से सब चीज़ें कर लोगे तो वो क्या कर रहे हो तुम, वो सिर्फ एक थ्योरी पढ़ रहे हो। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर करना। इधर वाले बच्चों को मैंने बता दिया कि किस तरीके से करना है, इन वाले बच्चों को मैं यही बोलूँगा यार कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, मेरे ख्याल से अगर तुम्हारा प्री बोर्ड अच्छा गया तो तुमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लिए होंगे, ठीक है। तो अब उन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को मतलब दोबारा करें या नहीं करें, तो मैं अभी बोलूँगा अभी के लिए मत करो, तुम सिर्फ सैंपल क्वेश्चन पेपर पे ध्यान दो।
जिनका प्री बोर्ड अच्छा गया ना वो सैंपल क्वेश्चन पेपर पे ध्यान दो, तो सैंपल क्वेश्चन पेपर से प्रैक्टिस करो ज़्यादा से ज़्यादा, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, क्या इधर वाले बच्चे सैंपल क्वेश्चन पेपर नहीं लगाएंगे? लगाएंगे, बट वो तब लगाएंगे जब वो अपनी जो वीकनेस हुई है उनको पूरा कर देंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को अच्छे से कर रखा होगा उन्होंने, तो वो दो या तीन सैंपल क्वेश्चन पेपर लगा लो, ठीक है। तो ये एक बढ़िया वाली टेक्निक तुम्हें बताई। अब ध्यान से सुनना कि जो हमारा रिवीजन का टाइम है उसकी डिवीज़न करके पढ़ेंगे हम। हमारा जो रिवीजन का टाइम है भाई साहब उसकी डिवीज़न करके हम चलने वाले हैं। इसका मतलब क्या है सर, ये थोड़ा अच्छे से बता दो हमें डिटेल में। मान लो कि मान लो अगर मैं फिजिक्स पढ़ना चाहता हूँ आज, मान लो आज मैं फिजिक्स पढ़ना चाहता हूँ तीन घंटे या साढ़े तीन घंटे या चार घंटे में फिजिक्स पढ़ना चाहता हूँ, ठीक है। मतलब मेरा रिवीजन का जो एक सब्जेक्ट का टाइम है मैंने वो सौ परसेंट किया और उसको मैंने अलग अलग पार्ट में तोड़ लिया, ठीक है। अलग अलग पार्ट के अंदर भाई साहब मैंने उसको तोड़ लिया, जैसे कि मैंने चालीस चालीस और बीस के अंदर इसको तोड़ लिया। ये चालीस चालीस का मतलब क्या है? इस चालीस चालीस का मतलब ये है यार कि इस चालीस परसेंट के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, थ्योरी को रिवाइज कर रहा हूँ। इस चालीस परसेंट के अंदर मैं किसको पढ़ूंगा? मैं सिर्फ और सिर्फ थ्योरी को रिवाइज करूंगा। समझ आया? मान लो मैं नोट से पढ़ रहा हूँ या वीडियो से पढ़ रहा हूँ, तो भाई मैंने पहले बोला ना कि आप लोगों के कुछ ही टॉपिक्स या कुछ ही कॉन्सेप्ट ढीले होंगे ना इस टाइम पे। भाई अब कुछ बच्चे ये भी होंगे, कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो ये कमेंट कर देंगे सर हम हमें तो कुछ भी नहीं आता। तो भाई वो तो सिंपली एक ही काम करना, चौबीस घंटे वाली वीडियो देखना, प्रीवियस ईयर की वीडियो देख लेना, उनको बार बार प्रैक्टिस करते रहना, यही बोल सकता हूँ उनके लिए। लेकिन जो बच्चों का थोड़ा बहुत प्री बोर्ड खराब गया है तो कहीं ना कहीं यार वो जीरो लेवल पे तो नहीं है ना, तो वो अपने टाइम को, पढ़ने के टाइम को, मतलब थ्योरी टाइम को सिर्फ फोर्टी परसेंट दे, मतलब चार घंटे हैं तो उसका चालीस परसेंट निकाल लेना, ठीक है। जो भी परसेंटेज बनेगी वो उसके अकॉर्डिंग टाइम दो। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, चालीस परसेंट अगले जो चालीस परसेंट का भाग है, जो अगला चालीस परसेंट का पार्ट है, उसमें आप उसके पास्ट पेपर्स करिए। क्या करिए, पास्ट पेपर्स करिए, मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करिए, ठीक है। अब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कितने साल तक के करें भाई साहब, पाँच साल तक के कर सकते हो, एटलीस्ट पाँच साल तक के तो आप लोगों को करने ही पड़ेंगे, ठीक है। अब बीस परसेंट में क्या करें, तो बीस परसेंट में यार हमें क्या करना है, उस चैप्टर को फिर से रिकॉल करना है, ठीक है। उस चैप्टर को फिर से रिकॉल करना है। उस चैप्टर में जितने फॉर्मूला हैं, जितने चैप्टर में फॉर्मूला है उनको राइट करके देखना है, लिख के देखना है। अगर उसमें फिगर हैं तो वो फिगर्स बना के भी देखनी है भाई साहब, वो फिगर को ड्रॉ करके देखिए, ठीक है। इससे क्या होगा, आप लोगों का जो चैप्टर आप रिवाइज करना चाहते हो वो बहुत अच्छे तरीके से हो रहा होगा। और एक चैप्टर एक दिन में निपटाते चलें, ठीक है। वन डे वन चैप्टर करते चलो, वन डे वन चैप्टर करते चलो। और वन डे वन चैप्टर का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ आप थ्योरी कर रहे हो भाई साहब, ये लास्ट टाइम है, इस पर जितनी ज़्यादा सेल्फ स्टडी करोगे ना वो ज़्यादा प्रोडक्टिव होगा तुम्हारे लिए और ज़्यादा हेल्पफुल भी रहेगा, स्कोर ज़्यादा अच्छा होगा। क्योंकि देखो मान लो अगर मैं आज थ्योरी पढ़ता हूँ, कल प्रीवियस ईयर करूँगा, परसों फिर कुछ भूल ही नहीं जाऊँगा भाई। मैं जितना जल्दी हो जल्दी रिवीजन खत्म करता हूँ सारी चीज़ों की, थ्योरी पढ़ लेता हूँ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लेता हूँ, ठीक है, उसके बाद उसको रिकॉल कर लेता हूँ। फिर मान लो अगर मैं ये काम बहुत जल्दी कर लेता हूँ, फिर से एक बार मैं रिवीजन कर सकता हूँ यार।
और हमें तो गैप भी अच्छे मिले हैं अब की बार, आपके जो बोर्ड एग्जाम होने हैं उनके अंदर जो गैप्स हैं वो बहुत अच्छे मिले हैं। तो इसलिए वन डे वन चैप्टर का टारगेट रखो, ज़्यादा से ज़्यादा तीन सब्जेक्ट, डेली तीन सब्जेक्ट तो कवर करो यार। अगर आप तीन तीन घंटे भी एक सब्जेक्ट पे लगाते हो तो नौ से दस घंटे आप लोग पढ़ रहे होंगे अपनी सेल्फ स्टडी के अंदर। और मैं एक बात बोलूँगा कि लास्ट के दिनों में अगर इतने इतने टाइम के लिए भी तुम नहीं पढ़ पा रहे ना, तो कहीं ना कहीं गलती कर रहे हो भाई साहब, ठीक है। ये नहीं होगा कि लास्ट के दिनों में भी सिर्फ दो तीन घंटे पढ़ रहे हो और काम चल रहा है तुम्हारा, फिर काम चलाऊ ही नंबर आने वाले हैं तुम्हारे। तो इसलिए वन डे वन चैप्टर करो और डेली टारगेट बनाओ। सोने से पहले यार डेली टारगेट बना लो, सोने से पहले डेली टारगेट बना लो और इस डेली टारगेट को डेली अचीव करो, ठीक है। जैसे कि सोच लो कि हाँ भाई कि ये चैप्टर है, इसको कल करना है तो करना है, ठीक है। कल इतने सब्जेक्ट, तीन सब्जेक्ट पढ़ने हैं, तीन सब्जेक्ट के ये ये टॉपिक पढ़ने हैं या ये ये चैप्टर पढ़ने हैं, तो वो करने ही करने हैं, कल पे नहीं छोड़ना भाई साहब। क्योंकि अब अगर इस टाइम पे भी अगर तुम टालते चलोगे चीज़ों को तो कुछ भी नहीं होगा। ये टाइम वो है कि जो चीज़ पकड़ी उसको पूरा करो, ठीक है। जो चैप्टर पकड़ा है भाई साहब उसको पूरा पी जाओ, अच्छे ढंग से पी जाओ, और उसके बाद फिर आगे दूसरा चैप्टर पकड़ो, जो भी तुम्हारा टारगेट है। तो इसलिए वन डे वन चैप्टर हर एक सब्जेक्ट की, इंडिविजुअल की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। वैसे तो तीन चैप्टर होंगे एक दिन में, क्योंकि अगर आप अगर आप तीन सब्जेक्ट अगर पढ़ते हो दस से बारह घंटे तो तुम्हें देने ही होंगे सेल्फ स्टडी को, ठीक है बेटा। तो ये एक तरीका है। हाँ, एक और बात मैं तुम्हें बोलूँगा कि जिन बच्चों को लगता है कि हमारी रिवीजन भी बहुत अच्छी हो चुकी है, हमारे प्री बोर्ड भी बहुत अच्छे गए हैं, प्रीवियस ईयर मैंने कर लिए हैं, तो वो सबसे पहले एक काम करना, सीबीएसई ने सीबीएसई ने क्या किया यार, सैम्पल क्वेश्चन पेपर दिए हैं और दो तरीके के दिए भाई, ठीक है। जिस भी सब्जेक्ट का आया है एडिशनल तो वो देखना। तो भाई जो ओल्ड वाला था वो भी प्रैक्टिस कर लेना, पहले वो वाला प्रैक्टिस कर लेना, फिर जो न्यू आया है वो वाला प्रैक्टिस कर लेना, न्यू आया जो वो वाला प्रैक्टिस कर लेना। हाँ, अगर तुम फिजिक्स के लिए एडिशनल जो क्वेश्चन बैंक है, एडिशनल जो क्वेश्चन आए हैं उनका अगर सॉल्यूशन चाहते हो, उनका अगर सॉल्यूशन चाहते हो तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता के जाना कि सर हाँ हमें ज़रूर चाहिए सॉल्यूशन, ज़रूर चाहिए, आप सॉल्यूशन प्रोवाइड करिए। क्योंकि तुम लोगों का यार जो कमेंट होता है ना वो मैं रीड करता हूँ और उससे पता लग जाता है मुझे कि हाँ यार बच्चों को ये रिक्वायरमेंट है, ये वीडियो उनको चाहिए या ये नोट्स उनको चाहिए, ठीक है। और मैं तुम्हारे साथ हूँ यार, बोला है कि इस चैनल से हम सत्तर में से सत्तर लेके आएंगे, ठीक है। बस आप लोगों को क्या करना है, पढ़ना है मेरे साथ, मैं मेहनत करने के लिए तैयार हूँ तुम्हारे साथ, तुम मेहनत करने के लिए तैयार हो या नहीं हो। हाँ, सैम्पल क्वेश्चन पेपर का जो सोल्यूशन है न्यू वाला वो जल्दी ही अपलोड होगा, बट तुम्हारे कमेंट का मुझे भी इंतजार रहेगा, ठीक है। और साथ में एक बात बोलूँगा यार, जो बार बार बोल रहा हूँ कि टेलीग्राम चैनल जो है इसको फटाफट से ज्वाइन कर लो, क्योंकि इस टेलीग्राम चैनल पे मेरा सारे का सारा कंटेंट आता है और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट होता है भाई साहब, ठीक है। अब क्या पता, मान लो पेपर है, पेपर के अंदर मैं बहुत सारी क्लासेस ले रहा होता हूँ, स्पेशल क्लास भी, यूट्यूब पे भी, ठीक है, पूरा एक शेड्यूल तो मैं बता रहा होता हूँ, भाई इस टाइम मेरी ये क्लास आएगी, इस टाइम मेरी ये क्लास आएगी, तो वो कैसे पता लगेगा? बार बार यूट्यूब पे नोटिफिकेशन चेक करने थोड़ा जाओगे कि हाँ सर आए या लाइव नहीं आए। भाई टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, इससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा फायदा होगा, प्रिपरेशन यहाँ से यहाँ हो जाएगी। फिजिक्स की तो गारंटी है भाई साहब, ठीक है। और फिजिक्स के रिगार्डिंग कोई भी नोट्स चाहिए, चीट नोट्स चाहिए, फॉर्मूला शीट चाहिए, शॉर्ट नोट्स चाहिए, सब कुछ अवेलेबल है यहाँ पे, सब कुछ अवेलेबल है भाई साहब यहाँ पे, ठीक है। चलिए, तो ये एक तरीका था कि किस तरीके से आप लोगों को रिवीजन करनी चाहिए कि आप लोगों का स्कोर यहाँ से यहाँ पहुँच सकता है ईजिली। बट ये एक प्रैक्टिकल मेथड है जिसको आपने अप्लाई करना ही होगा, हवा में बातें नहीं करनी है भाई साहब, ठीक है। चलिए, तो इसी के साथ इस वीडियो सेशन को करते हैं समाप्त एंड मिलते हैं जल्दी से हमारे नए सेशन में। I hope ये सेशन आप लोगों को अच्छा लगा, अगर अच्छा लगा तो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना। सो बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।